आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, क्या भारत के बैंक्स खतरे में है? ये मैंने लेक्चर लिया था, आपको याद होगा अभी एक हफ्ते पहले। ये फिर से मैं लेक्चर ले रहा हूँ, तो बात करेंगे। लेकिन दोस्तों पहली बात तो ये आज आखिरी दिन है, ठीक है? अरे सॉरी, आज कह रहा हूँ, परसों से क्लास शुरू हो जाएगी। तो क्योंकि परसों से क्लास शुरू होगी तो make the best out of it. Porn addiction को हम खत्म कर देंगे आपका। लेवल थ्री में आप जो चाहेंगे आपके साथ वो होगा, जो कोई भी गोल होगा आप अचीव कर पाएंगे। तो नौ महीने की वैलिडिटी के साथ सिर्फ पाँच सौ रुपये का ये कोर्स है। हमारी ऐप को डाउनलोड करें, वेबसाइट विजिट करें, और सबसे बड़ी बात आपकी जो वैलिडिटी है वो छः सितंबर से ही शुरू होगी और एक साल के वैलिडिटी के साथ seventy five days plus hundred days का ये शानदार कोर्स आप अवेल कर सकते हैं। तो देखिए, भारत का डिपॉजिट शॉर्टेज तो है और जो इंडिया के बैंक्स हैं और जो पॉलिसी मेकर्स हैं, थोड़ा डर का माहौल है, ठीक है ना। देखिए, चाइना में भी ऐसे ही कुछ हो देखने को मिला था, बट यहाँ पे चाइना ठीक है, हम चाइना की बात नहीं करेंगे, हमको अपना देखना है, हम चाइना से सीख सकते हैं। क्या है कि बैंक जो है वो पैसा कैसे कमाता है। बैंक सबसे मोटा पैसा कमाता है लोन से। अब बैंक के पास जितना पैसा रहेगा, एग्जाम्पल के तौर पे आपने उनको सौ रुपए दिए, अब बैंक कह रहा है कि हम आपको सौ के एक सौ पांच देंगे, अब यानी कि आपको एक सौ पांच रुपए मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बैंक आपको इंटरेस्ट देगा। वही जो सौ रुपए है बैंक किसी और को दे देगा और वो उससे बोलेगा कि भाई तुमको हमको एक सौ तीस रुपए देने हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा कि बैंक उसको सौ रुपए देगा, एक सौ तीस रुपए बैंक के पास आ गए, पांच रुपए आपको दिए, पच्चीस रुपए उसके पास बच गए। तो बैंक लोन से ही पैसा कमाता है, सबसे मोटा पैसा। बाकी और भी सर्विसेज है बट मेन पैसा इनका यहीं से ही आता है, ठीक है। लोन तब दे पाएंगे जब इनके पास होंगे deposits. तो यहां पे डिपॉजिट क्रंच देखने को मिल रहा है। प्रॉब्लम एक और चीज है, सरकार ये समझने को तैयार ही नहीं है, ठीक है भाई। देखो, जो पैसा आ रहा है, जो टैक्स का पैसा, एक तो जो हमारे मिडिल क्लास है, अब बैंक में पैसा आया यानी कि टैक्स लगा, सरकार को समझना चाहिए कि वो जितना ज्यादा टैक्स लगाएगी उतना ज्यादा जो अथॉरिटी, जो इंडिविजुअल है वो थोड़ा बचेगा, समझ रहे हो, वो इधर उधर इन्वेस्ट कर देगा। बैंक से पैसा, बैंक में पैसा है, फिर बैंक से पैसा गया और डिपॉजिट अगर गए तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। मैंने लोन टू डिपॉजिट रेशियो पे लेक्चर लिया था अभी एक हफ्ते पहले, देख लीजिएगा, वो लेक्चर अवेलेबल है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार क्या कर रही है कि जो भी प्रोसीड्स हैं वो फाइनेंशियल सिस्टम से अलग है, जो भी टैक्स का पैसा वो अलग है, भले ही वो बैंक में है, ठीक है। अब बैंक क्या कर रहे हैं भाई, जो सेवर्स हैं, जो हमारे और आप जैसे लोग हैं जो सेविंग्स अकाउंट ही खुलवाते हैं, सेविंग्स और करंट अकाउंट, भाई कासा होता है ना, NDTL, net time, net demand time liabilities. Net demand क्या आपका सेविंग्स और करंट अकाउंट हो गया। करंट अकाउंट में कोई इंटरेस्ट नहीं आता है, वो बिजनेस पर्पस के लिए होता है। सेविंग्स अकाउंट हर इंसान खुलवाता है। और बाकी टाइम लाइबिलिटीज में जो वक्त के बाद आपको इंटरेस्ट पे किया जाएगा, जैसे आरडी हो गई, एफडी हो गई, है ना, ये सब।
तो ये सेविंग्स अकाउंट में आपको इंटरेस्ट मिलना चाहिए, लेकिन बैंक उतना इंटरेस्ट दे ही नहीं पा रहे हैं, ठीक है ना। तो जाहिर सी बात है जो लेंडर्स, लेंडर्स कौन होते हैं? जो लेंड करते हैं, जो आपको पैसा देते हैं। जैसे पहले के जमाने में होते थे ना मनी लेंडर्स, साहूकार, वैसे ही ये लेंडर्स होते हैं जो आपको पैसा देते हैं, ठीक है। जैसे बैंक, आज के जमाने में बैंक आपको पैसा देता है। तो अब वैसे तो फाइनेंस मिनिस्ट्री चाहती है कि जो डिपॉजिटरी इंस्टीट्यूशंस हैं, जो बैंक्स हैं, वो स्पेशल ड्राइव चलाएं, ठीक है। आरबीआई ने बोला है कि देखिए स्ट्रक्चरल लिक्विडिटी इश्यूज हैं और हम एकदम किनारे पे खड़े हैं। स्कर्टिंग मतलब एकदम किनारे पे खड़े होना, हम एकदम किनारे पे खड़े हुए हैं। लेकिन यहां पे सरकार क्या कह रही है? एक तो सरकार टैक्स लगा रही है, ऊपर से कह रही है कि भैया देखो बैंक से बोलो कि नई नई स्कीम निकाले, बढ़िया जो बिहेवियर है, मतलब पैसा आना चाहिए सिस्टम में। ओके, अब प्रॉब्लम एक और है, टेक्नोलॉजी। भाई आज कोई भी कस्टमर, हर कस्टमर का जो फोन है वो उसका बैंक है, फोन बैंक है, यस, पैसा तुरंत चला जाता है। पहले तो अगर आपको बैंक में पैसा निकालना है तो आपको बैंक जाना पड़ता था, याद है, टोकन लेना पड़ता था, लाइन लगानी पड़ती थी, चेक देना पड़ता था, कैश निकालना पड़ता था। आज ऐसा कुछ नहीं है, एक क्लिक से आपका पैसा डेबिट। इन्वेस्टमेंट बहुत आसान हो गया है, डीमैट अकाउंट खुलवाई, सब ऑनलाइन, कहीं पे भी इन्वेस्टमेंट। तो आज जो लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, कैश, सरकार सिक्योरिटी, ज्यादातर देखिए इंटरनेट एनेबल्ड अकाउंट्स हैं, वहां पे भी पैसा जा रहा है। एक लाख रुपए आया, कहो अस्सी हजार जो लोग हैं उन्होंने इन्वेस्ट कर दिया कहीं और, बैंक हमको इतना कम इंटरेस्ट दे रहा है, हम कहीं और इन्वेस्ट कर देंगे, समझ रहे हो। तो ये लिक्विडिटी स्क्वीजी तो है। एचडीएफसी जो सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है, देखिए तीन बैंक, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये सिस्टमिक, सिस्टमिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स हैं इंडिया के। डोमेस्टिकली सिस्टमिकली इंपॉर्टेंट बैंक डीएसआईबी, मतलब इनके ऊपर इकोनॉमी चल रही है, समझ रहे हो। तो loans to deposit ratio, deposit कितना है और उस, उस हिसाब से लोन कितना दिया जा रहा है, ठीक है। अब अगर ये, ये देखिए सौ परसेंट से ऊपर चला गया है, जो पहला क्वार्टर अभी आप मान के चल के हंड्रेड बिलियन रुपीस, मतलब वन पॉइंट टू बिलियन डॉलर के करीब जो है ये सेल कर देगा, ताकि लोन्स टू डिपॉजिट रेशियो जो है उसको कम किया जा सके, है ना, ब्लूमबर्ग की डेटा, डेटा, डेटा के हिसाब से। तो आप देख सकते हो कि यहां पे बैंक डिपॉजिट है, ये नीले में जो आप देख रहे हो ना 2024 में बैंक डिपॉजिट यहां पे है, ठीक है ना। और ये आप देखिए कि ईयर ऑन ईयर 30% मतलब अच्छा खासा चेंज आता जा रहा है। जो व्हाइट में है वो नॉन फूड बैंक क्रेडिट है। ये क्या होते हैं? क्रेडिट मतलब बैंक पैसा देता है, ठीक है ना। बैंक एफसी जो फूड क्रेडिट होता है, फूड बैंक, तो बैंक एफसीआई को पैसा देगा, फूड एंटिटी को पैसा देगा ग्रेन को प्रोक्योर करने के लिए। इसके अलावा जितने भी सेक्टर आते हैं, आपका पर्सनल लोन हो गया, एग्रीकल्चर के लिए लोन, इंडस्ट्री के लिए लोन, ये सब नॉन फूड बैंक क्रेडिट में आते हैं। मतलब एक तरीके से आप लोन समझ लीजिए, ठीक है, जो पैसा सरकार दे रही है। तो डिपॉजिट देखिए और ये देखिए, आप आप व्हाइट में लाइन देखिए और ये डिपॉजिट देखिए कि अच्छा खासा आपको गैप दिख रहा है। यही दिक्कत है भाई, बैंक के पास अगर पैसा नहीं लेगा लोन कहां से देगा, और अगर लोन नहीं देगा तो प्रॉफिट नहीं होगा। तो आप समझ सकते हैं कि क्या हालात हो सकते हैं, राइट। आरबीआई जो है वो थोड़ा लालच के बारे में भी चिंतित है। दो साल की अगर बात करें तो जो क्रेडिट है भाई, डिपॉजिट कम आ रहे हैं, क्रेडिट ज्यादा है, पैसे ज्यादा दिए जा रहे हैं। अबे इंटरेस्ट भी तो देना है इस पे। रिटेल इंटरेस्ट जो है स्टॉक मार्केट में जबरदस्त एक्सप्लोड हुआ। अब आप ये मान के चलिए कि भाई देखिए, जो हाउस होल्ड है, जो एक आम आदमी है, वो सेविंग्स अकाउंट में पैसा क्यों रखेगा जब उसको कैपिटल मार्केट या फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज में ज्यादा रिटर्न मिल रहा है। भाई दस लाख अगर सेविंग अकाउंट में आठ लाख इन्वेस्ट कर देगा, पैसा तो गया ना। बैंक के पास पैसा होना चाहिए भाई। बैंक आपको पता है कि कैश रिजर्व, अब एक तो कैश रखता है, ठीक है ना, फिर एसएलआर के फॉर्म में रखता है, मतलब 25 परसेंट के करीब बैंक अपने पास रखता है, ठीक है ना, एसएलआर के फॉर्म में, गोल्ड सिक्योरिटी के फॉर्म में, कैश के फॉर्म में, ताकि कल को कोई दिक्कत ना आ सके। आरबीआई की गाइडलाइन से आपको पता ही है। तो अभी क्या है कि जैसे फिलहाल तो पैसा अभी सिस्टम में है, ठीक है, लेकिन जिस तरीके से चीजें बढ़ती जा रही हैं, कैश ट्रांजैक्शन धीमी होती जा रही है, राइट। लोन्स खुद के ही डिपॉजिट क्रिएट करते जा रहे हैं। भाई जाहिर सी बात है कि जैसे मान लीजिए कि अगर लोन दिया तो किसी के अकाउंट में ही तो रिफ्लेक्ट करेगा, जो प्रॉपर्टी सेलर अकाउंट है। जैसे मैं प्रॉपर्टी बेच रहा हूं तो मेरे अकाउंट में ही पैसा आएगा, राइट। फिर लोन्स फॉरेन एजुकेशन के लिए या buy now pay later credit, अब तो ये हो गया है कि बाद में पे करना और अभी खरीद लो इंपोर्टेड गुड्स को खरीदने के लिए, ये लोकल बैंकिंग सिस्टम से ही पैसा आएगा, राइट। हालांकि डिपॉजिट शॉर्टफॉल नहीं है, बट फिर भी दिक्कत तो है। बिगर ड्रेन है वो टैक्सेस के थ्रू होगा, अच्छा खासा टैक्स देना पड़ता है लोगों को, वो भी सेविंग्स अकाउंट में जाता है। आप देखिए ये एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में गया, सरकारी अकाउंट में गया, अब सरकारी अकाउंट भी सरकार सेंट्रल बैंक के पास रहता है, ठीक है ना। अब ये स्टेट रन लेंडर्स कह रहे हैं कि भैया जो अपना बैलेंस है वो आप अपने पास ही रखिए, मॉनेटरी अथॉरिटी को मत दीजिए वरना दिक्कत होगी। अभी करेंसी जो पब्लिक के पास है और रिजर्व बैंक के पास है, मतलब जो रिजर्व है जो कि बैंक अपने अकाउंट में लगता है, जबकि जैसा कि मैंने बताया सीआरआर, वो 2.3 परसेंट स्लो है, ठीक है ना, 9.7 परसेंट थी लेकिन अभी 2.7 परसेंट स्लो है अगर अभी जून की बात करें तो। ये चीज है। अब ये इतनी डेंजरस है क्योंकि देखिए जो हाई पावर्ड मनी है, जिससे फ्यूल जो क्रेडिट जो है वो आगे बढ़ता है, जो अच्छा खासा पैसा है वो इस समय जीडी जीडीपी ग्रोथ से भी ज्यादा है, वो जीडीपी ग्रोथ से भी आगे है, राइट।
देख सकते हैं आप, मनी प्रिंटिंग भी भाई देखिए इन्फ्लेशन को कर्ब करना है तो मनी जो मॉनिटरी बेस है उसको कट करना पड़ेगा। लेकिन आप नॉर्मल नॉमिनल जीडीपी देखिए, ठीक है, ये चीज है। तो चाइना में भी अब जैसे चाइना में क्या हुआ था, चाइना अपने हिसाब से पैसे को मैनेज करता है, स्क्वीज करता है वो मॉनेटरी बेस को और एक्सपैंड भी करता है। लेकिन चाइना ने सबक सीखा। बीजिंग 2001 भाई जो डब्ल्यूटीओ पे भयानक अटैक हुआ है ना, अब यहां जो एक्सेस डोमेस्टिक सेविंग थी वो निकल गई, खाली हो गई तुरंत, है ना। लेकिन फिर भी चाइना जो है अपने सरप्लस को देखता रहता है और वो देखता है कि हमारे पास कितना एक्स्ट्रा पैसा बचा है। Former chief economist Michael Musa 2007 में ये बताया था कि देखिए सबसे यहां पे जो सेंट्रल बैंक की बैलेंस शीट है आप उसको देखिए, उसको आपको स्टडी करना है 2004 और 2006 में बहुत ही टाइट मॉनिटरी, देखिए मॉनिटरी बेस क्या, टाइट मॉनिटरी पॉलिसी का मतलब मॉनिटरी पॉलिसी जो है आपकी फिस्कल पॉलिसी सरकार बनाती है और मॉनिटरी पॉलिसी आपकी बैंक बनाती है। मॉनिटरी पॉलिसी इसलिए इंपॉर्टेंट है कि उसका उसका इन्फ्लेशन से लेकर आपकी पूरी इकोनॉमी जो है वो बैलेंस में रहती है, ठीक है ना। तो आपका बैंक एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है क्योंकि वही रेट्स को डिसाइड करता है और उसी हिसाब से पैसे का सर्कुलेशन आता है और उसी हिसाब से महंगाई और बाकी चीजें जो है वो निर्धारित होती है। अब अगर मान लीजिए कि महंगाई बहुत ज्यादा है, ठीक है, तो फिर सरकार जैसे अभी महंगाई क्या थी, काफी ज्यादा थी, तो सरकार पैसे छापने बंद करेगा, है ना भाई। ज्यादा पैसे छापेगा तो वैल्यू बढ़ जाएंगी और वैल्यू बढ़ जाएंगी तो महंगाई ज्यादा, तो इसीलिए पैसे छापने को बंद किया जाता, कम किया जाता है। मॉनेटरी बेस मतलब एक तरीके से इसको स्क्वीज किया जाता है और जब महंगाई कम है, जब लिक्विडिटी की जरूरत है, तो फिर इसको एक्सपैंड किया जाता है। तो अभी आप इंटरेस्ट रेट देख रहे हो बढ़ाए जा रहे हैं या जो आरबीआई भी रेपो रेट कम नहीं कर रहा, वो इसीलिए ही है ताकि अब पैसा भी सिस्टम में ना आए, ठीक है, पैसा थोड़ा रुके, थमे, है ना, ये चीज है। तो चाइना ने तो ये मैनेज कर लिया, ठीक है, उसने भाई अपने सेविंग्स अकाउंट में ज्यादा पैसा रखवाए, you know self finance करवाए, ठीक है, बढ़िया है। लेकिन क्या भारत भी ऐसे ही कर सकता है? देखिए नरेंद्र मोदी चाहते हैं इन्वेस्टमेंट बढ़े, ठीक है, जैसे चाइना में बहुत इन्वेस्टमेंट बढ़ा, प्राइवेट कंजम्पशन जो है वो भारत की जीडीपी का साठ परसेंट है, ठीक है, हालांकि पचास साल पहले अस्सी परसेंट था, इन्वेस्टमेंट थर्टी वन परसेंट है। चाइना की बात करें तो कैपिटल फॉर्मेशन 2013 में 45 परसेंट तक पीक कर गया। अब एक बात बताइए, ये सब होगा लेकिन कैसे होगा? हमारे चाहने से कुछ नहीं होगा, हमको पॉलिसी उस तरीके से बनानी पड़ेगी। लेकिन क्या Narendra Modi investment to GDP ratio 36 percent तक बढ़ा सकते हैं? ठीक है ना। अब देखिए रिकवरी जो है, जैसा कि हमने बताया कि 2013 में चीजें खत्म हुई, डोमेस्टिक सेविंग खत्म, फॉरेन जो है बोला कि भाई अब हाई करंट अकाउंट डेफिसिट को you know हम नहीं करेंगे, ठीक है। तब से लेकर अभी तक जो करंट अकाउंट है वो ठीक ठाक है। दस साल पहले बैंक ठीक ठाक बढ़िया तरीके से कैपिटलाइज्ड थे, वल्नरेबिलिटी जो है वो कहीं और थी। लेकिन ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो अथॉरिटीज को ही देखनी पड़ेगी। अथॉरिटीज को कोई ना कोई तरीका देखना पड़ेगा ताकि बैंक जो है वो you know बढ़िया तरीके से काम करे और सब कुछ अच्छा हो, जो भी होगा। लेकिन एक दिक्कत तो है, ठीक है ना। अब बाकी देखते हैं, आरबीआई जो है वो सक्षम है, भारत सरकार सक्षम है, कुछ ना कुछ तो रास्ता निकाला ही जाएगा। बाकी आप हमारे कोर्सेज को जरूर जरूर अवेल करें। मैंने बताया कि परसों से क्लासेस शुरू हो रही हैं, तो आखिरी दिन है, परसों बैच बंद कर देंगे और टेलीग्राम ग्रुप भी बन गया है। Thank you so much.